नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? होप आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। सो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही बढ़िया एक मेडिसिन के बारे में बात करने वाला हूँ, जिसका मेन काम होता है आपका प्री मैच्योर इजेकुलेशन, बात जिसे कहा जाता है शीघ्र पतन। तो दोस्तों, ये शीघ्र पतन के लिए सबसे बढ़िया एक ड्रग है, जिसका ब्रांड नेम है आपका Duralast 30 mg और इसके अंदर रहता है आपका डेपोक्सिटिन 30 mg। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में डिटेल्स में बातचीत करते हैं। तो शुरू करते हैं आज के वीडियो और स्वागत है मेरा इस डी आर टी वी चैनल में, मैं हूं आपका दोस्त सुदीप। तो दोस्तों, ड्यूरालेस्ट के अंदर जो मेन मॉलिक्यूल होता है वो होता है आपका डेपोक्सिटिन 30 mg और जो कंपनी इसे मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है उसका नाम है सन फार्मास्यूटिकल। तो सन फार्मास्यूटिकल बहुत ही बढ़िया कंपनी है और इसका जो एम आर पी होता है 160 से लेकर 189 के अंदर ही आपको इसका एम आर पी मिल जाएगा। मार्केट में कोई भी मेडिसिन शॉप में आपको ये मेडिसिन मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों, इसका यूजेस किस तरीके से होता है? डेपोक्सिटिन उन पेशेंट को दिया जाता है जिनकी उम्र है आपका 18 से चौंसठ साल के अंदर और जिन पेशेंटों में प्री मैच्योर इजैकुलेशन का प्रॉब्लम है, यानी कि शीघ्र पतन के प्रॉब्लम है, जो काम ठीक से नहीं कर पाते, अगर उन पेशेंटों को ये दवाई दिया जाता है। लेकिन दोस्तों, ये तो नॉर्मल हो गया कि आपको किस बीमारी में इसे यूज़ किया जाता है। लेकिन दोस्तों, ये मेडिसिन यानी कि ये जो टैबलेट है, ये टैबलेट यूज़ करने से पहले आपको बहुत चीज़ आपको थोड़ा ध्यान में रखना चाहिए अगर आप खुद से ख़रीद के ये मेडिसिन यूज़ करने जा रहे हो तो। जैसे कि अगर किसी पेशेंट को लीवर की प्रॉब्लम है, चाहे वो कोई भी लीवर की प्रॉब्लम हो सकता है, अल्कोहलिक लीवर हो सकता है, फैटी लीवर हो सकता है, या फिर किसी भी कारण में उनमें अगर लीवर की बीमारी है तो ये दवाई लेने से पहले उनको डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लेना चाहिए। या फिर किसी पेशेंट को अगर हार्ट की बीमारी है या फिर उनके हार्ट में पेसमेकर बैठा हुआ है, तो इन सिचुएशन में वो पेशेंट ये दवाई ले सकता है या नहीं, इसके लिए भी डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेना चाहिए। अगर किसी पेशेंट में मिर्गी की बीमारी है या फिर दिमाग में कुछ तरीके का कोई साइको एक्टिविटी चल रहा है या फिर उसका दवाई ले रहा है वो पेशेंट, तो इस तरीके का पेशेंट डेपोक्सिटिन ले सकता है या नहीं, इसके लिए भी डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लेना चाहिए। तो दोस्तों, ये कुछ बात है जो आपको ध्यान में रखना चाहिए। उसके साथों साथ अगर कोई पेशेंट इट्राकोनाजोल, टर्बिनाफाइन या फिर फ्लूकोनाजोल के टाइप के जो फंगल इन्फेक्शन की दवाई होता है, खुजली में यूज़ करने वाला या फिर डैंड्रफ को हटाने के लिए जो दवाइयाँ यूज़ किया जाता है, इस तरह का अगर कोई दवाई कोई पेशेंट यूज़ कर रहा है, अगर वही पेशेंट अगर डेपोक्सिटिन यूज़ करना चाहते हैं तो वो ये डेपोक्सिटिन यूज़ कर पाएगा या नहीं, उसके लिए सही सलाह आपको डॉक्टर ही दे सकता है। तो दोस्तों, ये रहा कुछ चीज़ जो आपको ध्यान में रखना चाहिए। साथों साथ अगर आप डेपोक्सिटिन यूज़ कर रहे हो, यानी कि आपको सब कुछ ठीक है, आप डेपोक्सिटिन यूज़ कर रहे हो, तो आपको सेक्स करने से पहले 1 से 3 घंटे के अंदर आप इसे लेना चाहिए। अगर आप आज ले रहे हो तो 24 घंटे के अंदर दोबारा इसे मत लीजिए और डेली इसको कंटिन्यू मत कीजिए।
ठीक है, कभी कभार ऐसा होता है कि डेपोक्सिटिन यूज़ करने के बाद पेशेंट का जो प्रेशर होता है, प्रेशर लो हो जाता है। अगर ऐसे सिचुएशन में आपका भी प्रेशर लो हो रहा है तो आप अचानक से उठ के कुछ काम मत कीजिए, या फिर अचानक से मतलब आ, होता है ना, सो आप सोए हुए हैं, आपका प्रेशर लो है, अगर आप अचानक से खड़े हो जाते हैं तो क्या होता है, चक्कर लग के गिरने का चांसेस बहुत ज़्यादा होता है। और इस टाइप का जो चक्कर लग के गिर जाते हैं, ये इसमें बहुत बड़ा बड़ा दुर्घटनाएँ भी हो जाती है। तो जिस कारण में ये थोड़ा चीज़ आपको ध्यान में रखना चाहिए। अगर दोस्तों डेपोक्सिटिन लेने के बाद जो साइड इफेक्ट होता है, मतलब मैं थोड़ा देर बाद बताने वाला हूँ कि साइड इफेक्ट किस तरीके का होता है, लेकिन दोस्तों अगर डेपोक्सिटिन लेने के बाद अगर आपको थोड़ा चक्कर टाइप का आ रहा है तो आप ड्राइविंग या फिर मशीन ऑपरेट टाइप का काम मत कीजिए। अगर जहाँ पे आपको कंसंट्रेशन देना होता है, यानी कि डेपोक्सिटिन आप खाए हो, अगर आपको चक्कर आ रहा है तो आप ड्राइविंग या फिर मशीन ऑपरेट ना ही करें तो सबसे बेहतर है। और ये दोस्तों आपका साइड इफेक्ट का, दोस्तों साइड इफेक्ट उतना खतरनाक साइड इफेक्ट नहीं होता है, लेकिन अगर साइड इफेक्ट आपको आपको दिखा जाए तो डेपोक्सिटिन लेने के बाद अगर जिन पेशेंटों को चक्कर आना, नींद नींद आना, उल्टी वगैरह आना, या फिर पसीना निकालना, या फिर रेस्टलेस हो जाना, इस तरीके का अगर कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले सकते हो। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज का टॉपिक आपको अच्छा लगे। Thank you for watching D R T V. और जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया आपको दिल से थैंक यू, और जिन भाइयों ने नहीं किए तो अपना भाई का ही चैनल है दोस्तों, कभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching. Next video में दोबारा मुलाकात होगी। Have a nice day.